नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं हमारे Sindhi special Seyal bhaji की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। ये सारी सब्जियों को मिलाकर एकदम मसालेदार सब्जी होती है। जैसे देखिए, गुजरातियों के लिए फाफड़ा जलेबी होता है, बंगाली के लिए रसगुल्ला होता है, वैसे ही हमारे Sindhi स्पेशल में कोई भी अगर घर पर मेहमान आता है या हमें कुछ इतनी बढ़िया सी सब्ज़ी खानी होती है तो हम पनीर वनीर के नहीं बनाते हैं, बना लेते हैं ये बढ़िया सी सेल भाजी। और हमारे यहाँ पर किसी की भी शादी होती है ना तो उसमें तो ये सेल भाजी पहले होती है दोपहर के खाने में। तो उसके लिए आपको चाहिए सबसे पहले ख़ास करके भिंडी। भिंडी को अच्छे से वॉश करके डंठल नहीं निकालना है, इसे बीच से कट लगा लेना है। आप डंठल निकाल भी सकते हैं। बैंगन को भी इस तरह से गोल गोल काट कर निशान कर लेने हैं। दो भावनगरी मिर्च में भी कट लगा लेना है। आलू को, कच्चे आलू को छील कर गोल गोल काट लेना है। गोभी के फूल निकाल लेने हैं और तीन कच्चे प्याज को छील लेना है और पूरा पूरा ही रखना है, साबुत ही। अब इन सभी चीज़ों को हमें फ्राई करना है। तो मैंने तेल गरम करने रख दिया है। जब ये अच्छे से गर्म हो जाना है तो इसके अंदर आपको भिंडी डाल देनी है। ध्यान रखना है कि भिंडी को आप अच्छे से पानी से वॉश करें, कपड़े से पोंछ ले, उसके बाद इसमें कट लगा ले और उसके बाद ही आप इसके अंदर तेल के अंदर डालना है और इसे फ्राई करना है, यानी कि तल लेना है। अब इसे पूरी तरीके से आपको नहीं तलना है, बस हल्का हल्का इसे फ्राई कर ले और उसे निकाल ले। देखिए भिंडी अच्छे से फ्राई हो गई, मैंने इसे निकाल लिया है। अब बैंगन को मैंने गोल गोल, ये बैंगनी कलर के जो बैंगन आते हैं ना वो मैंने इस्तेमाल किए, एक हरे वाले भी आते हैं पर वो मैंने नहीं किए हैं। अब इसमें भी आपको क्या करना है, बैंगन को मोटा मोटा गोल गोल काटना है और उसके बाद चाकू की यानी कि नाइफ़ की मदद से इस तरह से निशान भी बना लेने हैं और इसे भी आपको तल लेना है, यानी कि फ्राई कर लेना है। तो बैंगन भी अच्छे से फ्राई हो गए। अब उसी तेल में हम डाल देंगे ये गोभी के फूल। और गोभी के फूल आपको देखिए थोड़े से बड़े-बड़े ही कट करने हैं, ज़्यादा बारीक नहीं कीजिएगा गोभी को। सारी चीज़ें एकदम अच्छे से दिखनी चाहिए, ऐसा ही होना चाहिए। तो यहाँ पर गोभी को भी मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। साथ ही साथ अब मैंने इसके साथ डाल दिए आलू। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन कच्चे आलू लिए थे। उसके बाद छिलका निकाल कर इसे भी मोटा-मोटा काटना है और गोल-गोल काटना है। और आलू को भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, क्योंकि ये सब्जियाँ ना सारी जो हमने फ्राई की है, अभी भले ही आपको लग रही हो कि थोड़ी बहुत कच्ची है, क्योंकि इसे हम बाद में भी पकाने वाले हैं, तो इसे आप ज़्यादा नहीं फ्राई कीजिएगा। अब तेल में मैंने साथ में डाल दिया ये प्याज और ये मिर्चें। ये जो भावनगरी यानी कि मोटी मिर्चें होती है ना, ये तीखी नहीं होती है, तो इसमें भी मैंने बीच से कट लगा लिया है। तो देखिए मिर्ची को भी मैंने फ्राई कर लिया, निकाल लिया है। साथ ही साथ ये प्याज को भी अच्छे से फ्राई कर लिया है। और प्याज के टुकड़े नहीं करने, साबुत ही रखना है प्याज। तो सारी चीज़ें आप देखिए फ्राई हो चुकी है। उसके बाद मैंने मिक्सर जार ले लिया और इसमें मैंने डाल दिए फिर से दो प्याज इस तरह से कटे हुए और तीन टमाटर इस तरह से कटे हुए। टमाटर लाल लाल लीजिएगा ताकि अच्छा आए सब्जी का कलर। आधे इंच अदरक के टुकड़े को टुकड़ों में काट लिया, वो डाल देंगे।
आठ से बारह मैंने लहसुन की कलियाँ डाल दी है, तीन हरी मिर्ची काट कर डाल दी और ढककर इसे हम पीस लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पीस लिया है। बस देखिए थोड़ा सा ही तेल रखा है मैंने कढ़ाई में, एक बड़ा चम्मच जितना, इसके अंदर एक चौथाई चम्मच जीरा डाल दिया है। और जो हमने पीस के रखा था ना प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची को, वो डाल दे, इसे एक मिनट के लिए भून ले। उसके बाद आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर और मैंने इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक भी डाल दिया है। उसका वीडियो नहीं हुआ है तो मैं इसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। मसालों को अच्छे से मिलाते जाए और तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए पकाएँ। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि टमाटर अच्छे लीजिएगा ताकि देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है। अब देखिए चार से पाँच मिनट तक मैंने पका लिया है मसालों को। अब इसके ये जो हमने सारी सब्जियाँ फ्राई करके रखी थी ना एक एक करके हम रखते जाएंगे। देखिए इस तरह से मैंने सारी सब्जियाँ रख दी है, आलू, बैंगन, मस्त बढ़िया सी सारी चीज़ें रखने के बाद सिर्फ एक कप ही पानी डालें, ज़्यादा पानी नहीं डालना, नहीं तो ये सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी। एक कप पानी डालें, अच्छे से इसे मिला लें। देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से सभी सब्जियों को आपको मिक्स कर लेना है। और इस तरह से मिक्स करने के बाद अब इसे हमें ढककर बिल्कुल लो फ्लेम कर लीजिएगा, गैस की आंच को बिल्कुल धीमी कर लीजिए। तकरीबन इसे पाँच से छः मिनट के लिए पकाएं, बीच बीच में चेक करते रहिएगा। यहाँ पर तकरीबन पाँच से छः मिनट हो गए हैं और ये हमारी Sindhi special Seyal bhaji बनकर तैयार है। जब तक देखिए इस तरह से ना हो जाए तब तक पकाते ही रहिएगा। अब इसे आप खाएं रोटी के साथ या फिर चावल के साथ, आपको इतना मज़ा आ जाएगा ना। पनीर वनीर की सब्ज़ी को तो ये साइड में ही रख देती है, इतनी बढ़िया सब्ज़ी है। ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.